आज हम बात करेंगे सरदर्द की कुछ अन्य बीमारियों के बारे में। सरदर्द माइग्रेन से होता है, टेंशन से होता है, ये तो हम सब जानते हैं और हम ये पहले भी बात कर चुके हैं कई बार कि माइग्रेन का बहुत अच्छा इलाज है और उसको करने से सालों पुराना माइग्रेन भी ठीक हो जाता है। पर जब भी किसी को पुराना सरदर्द होता है तो लोग सोचते हैं या तो माइग्रेन होगा या टेंशन होगा और उसकी दवा खा लेते हैं। पर कुछ ऐसे दर्द होते हैं जो माइग्रेन और टेंशन की दवाओं से ठीक नहीं होते। तो सर दर्द के अन्य क्या कारण हैं और इनमें से कुछ कारण बहुत रोचक भी हो सकते हैं, इसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे। सर दर्द का एक कारण है cluster headache, जिसके बारे में लोग जानते हैं, जिसे सुसाइड headache भी बोलते हैं, जिसमें एक घंटे के लिए घड़ी की सुई से टाइम मिलाकर सर में दर्द होता है, आंख लाल हो जाती है, नाक से पानी आने लगता है। जो स्टेरॉइड से और cluster headache की दो तीन दवाइयां हैं जिससे कि ये अटैक ठीक हो जाते हैं और ये अटैक महीना भर चलते हैं और बीच में आदमी ऐसे ठीक हो जाता है जैसे कोई बीमारी थी ही नहीं उसको, और फिर ये अटैक अचानक से आ जाते हैं, जिसका बखूबी इलाज है और इलाज करने से cluster headache ठीक हो जाता है। फिर कुछ ऐसे headache हैं जो अजीब स्थिति में ही खाली होते हैं, जिन्हें हम सिचुएशनल headaches बोलते हैं, जैसे इंटरकोर्स इंड्यूस headache. मतलब आदमी संभोग जब करता है तो उसके बाद सर के अंदर बहुत तेज सर फटने जैसा दर्द होता है और वो उसे रोक नहीं पाता है। कभी-कभी ये दर्द असहनीय हो जाता है, एक दो दिन में ठीक हो जाता है। ये दर्द सिर्फ संभोग करने से ही आता है और दूसरी अवस्थाओं में नहीं होता। इससे मिलता जुलता एक सरदर्द होता है एक्सरसाइज इंड्यूस headache. जब आदमी अच्छे से एक्सरसाइज कर लेता है तो उसके बाद उसको तेज सर में दर्द होने लगता है, जो धीरे धीरे करके फिर अपने आप ठीक होता है। जब तक आदमी उस लेवल की एक्सरसाइज नहीं करता उसे सर में दर्द नहीं होता।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल the healthcare today और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
कुछ लोगों को आइसक्रीम खाने से सर दर्द हो जाता है, जिसे बोलते हैं आइसक्रीम ईटिंग headache. ये सब सरदर्द ब्रेन के ट्रांसमीटर्स में सडन बदलाव से, ब्रेन के अंदर जो करंट्स होते हैं, जो पानी का प्रेशर होता है, उसके बदलाव से होते हैं। किसी को भी अचानक तेज सर में दर्द हो संभोग के बाद या तेज एक्सरसाइज करने के बाद, तो पहली बार उसको एमआरआई या सीटी ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि उसको ब्रेन में नस का फटना, नस की सूजन, ब्लड प्रेशर का बढ़ना, ये सब शिकायतें भी हो सकती हैं। पर अगर जांच करने पे भी सब नॉर्मल हो और बार-बार संभोग करने से, आइसक्रीम खाने से या एक्सरसाइज करने से तेज सर दर्द हो, तो ये सिचुएशनल headache है और इंडोमेथेसिन नाम की एक दवा से ये headaches ठीक हो जाते हैं।
एक्चुअली माइग्रेन के अलावा कई सारे प्राइमरी headache डिसऑर्डर्स होते हैं जिनको हम इंडोमिथासिन सेंसिटिव headaches और इंडोमिथासिन रेजिस्टेंट headaches में डिवाइड कर सकते हैं, तो जिसमें से तीन के बारे में हमने आज चर्चा की। कुछ और भी headache होते हैं जिसको हम बोलते हैं, एक headache होता है जिसमें आंख के अंदर अचानक से करंट लगता है और आंख से आंसू आने लगते हैं, जिसे हम बोलते हैं संकट। कुछ headache ऐसे होते हैं जिसमें सर में दर्द होता है और चेहरे पे पसीना आने लगता है, जिसको हम बोलते हैं ट्राइजेमिनल ऑटोनॉमिक केफलाल्जियास। जानने की बात यह है कि ये headache ज़्यादा समय के लिए नहीं रहते, ये headache कुछ minutes या सेकंड्स के लिए रहते हैं, पर ये बहुत तेज़ होते हैं और बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट कॉज करते हैं। ऐसे एक headache होता है इडियोपैथिक स्टैबिंग headache, जिसमें ऐसा लगता है कोई आदमी सर में छुरा मार रहा है और बहुत सारे लोगों को ऐसी फीलिंग आती है कि कोई सर में कुछ घूस रहा है, कोई चाकू चला रहा है। ये भी एक शॉर्ट लास्टिंग headache है जो कि इंडोमिथासिन से यूजली ठीक हो जाता है। इन headaches के बारे में जानना इसलिए ज़रूरी है कि हम अक्सर माइग्रेन का या tension headache का ट्रीटमेंट तो करते हैं, पर ये headaches उस ट्रीटमेंट से ठीक नहीं हो पाते, तो इनकी जानकारी से एक न्यूरोलॉजी विशेषज्ञ द्वारा इसकी प्रॉपर जांच, इसके प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद इसका प्रॉपर ट्रीट करने से ये headache बिल्कुल ठीक हो सकते हैं और आपकी दुविधा खत्म हो सकती है। धन्यवाद। मित्रों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हों और इनसे आपकी सेहत को बढ़ाने में आपको मदद मिल रही है तो इसको लाइक भी करिए और शेयर भी करिए ताकि हम ऐसे वीडियो और बना सकें और आपको खुद को सेहतमंद रखने में आपकी मदद कर सकें।